Good morning everyone. Welcome to TPD online classes. First of all, happy Republic Day to all of you. कल जो आप लोगों ने परफॉर्मेंस किया है वाकई बहुत ही ज़्यादा लाजवाब था। खासकर अनन्या ने गाना गाया था तेरे मिट्टी पे मर जावा, बहुत ही ज़्यादा उनकी सुरीली आवाज़ थी। ओम ने अपने सिस्टर्स के साथ में ग्रुप डांस किया था। कृति श्री ने भी एक बहुत अच्छा सोलो डांस किया था, बहुत ही ज़्यादा लाजवाब था। हम सभी ने देखे आप लोगों के वीडियोस और जो भी आप लोगों ने परफॉर्म किया था, इसके लिए हम लोग बहुत ही ज़्यादा आप लोगों को अप्रिसिएट करते हैं। ऐसे ही कंटिन्यू रखेंगे। अब थोड़ी सी पढ़ाई कर लेते हैं इसके वीडियो में। यस, हम लोगों ने क्लास के अंदर में एक चैप्टर स्टार्ट किया हुआ था ना, the southern plateau. क्या स्टार्ट किया था? The southern plateau, chapter number fifth था ये। इस चैप्टर में हमने southern plateau का ज्योग्राफिकल Location पढ़ लिया था। ज्योग्राफिकल Location के साथ में ये भी पढ़ा था कि इनके कौन कौन से सैलिएंट फीचर्स हैं। थोड़ा सा क्विक रिवीजन कर लेते हैं। आपकी स्क्रीन पे थोड़ी सी चेंजेस दिख रही होगी। चेंजेस इसलिए है क्योंकि पिछले वीडियो में जब हमने पढ़ा था तो वहां पे हमने बुक की एक पिक्चर यूज की थी चीज़ों को समझने के लिए, टॉपिक्स को समझने के लिए। बट इसमें हमने थोड़ा सा अलग किया हुआ है, पीपीटी का इस्तेमाल किया है। पीपीटी के थ्रू चीज़ों को समझने में थोड़ी सी ईजी होती है, आप अच्छे से चीज़ों को समझ सकते हैं और नोट्स बना सकते हैं बहुत ही क्रिस्पी, जब चाहे आप इस्तेमाल कर सकते हैं, उसको रिवाइज कर सकते हैं। इसलिए मैंने पीपीटी का इस्तेमाल किया है कि आपको नोट्स बनाने में इजी होगी। तो southern plateau के बारे में लोग बात कर रहे थे। southern plateau थोड़ा सा रिवीजन कर लेते हैं, कहाँ पड़ेगा southern plateau? पड़ेगा कहाँ पे? नॉर्दर्न प्लेन के साउथ में। हमने नॉर्दर्न प्लेन पढ़ा, नॉर्दर्न प्लेन्स, उससे पहले पढ़ा था नॉर्दर्न माउंटेन्स के बारे में। तो नॉर्दर्न माउंटेन्स के साउथ में पड़ता है नॉर्दर्न प्लेन्स, और नॉर्दर्न प्लेन्स के साउथ में क्या पड़ेगा आपका? The southern plateaus. ये जो southern plateau है इसका शेप कैसा है? It is triangular. कौन से शेप में है? ट्रायंगुलर शेप में है। और ये इंडिया के पूरा का पूरा जो सदर्न पार्ट है उसके लार्ज पार्ट को क्या करता है? कवर करता है। और ये किसके द्वारा सराउंडेड है? हमने बताया था आपको अरावली रेंज। अरावली रेंज कहाँ पड़ेगी? अरावली रेंज पड़ेगी नॉर्थ वेस्ट डायरेक्शन में, राजस्थान में। राजमहल हिल्स कहाँ पड़ेगी? ये पड़ेगी नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन में, झारखंड में। ईस्टर्न घाट कहाँ पड़ेगी? southern plateau के ईस्टर्न साइड में। और वेस्टर्न घाट कहाँ पड़ेगी? southern plateau के वेस्टर्न साइड में। इतना हमने पढ़ लिया था। अब आपको ये देखिए, ये मैंने जो पीपीटी डाला हुआ है इसमें देखिए कितना इजी मैंने समझा दिया। southern plateau हो गया सेंटर में, ये हो गया N W means north west में, क्या हो गया? अरावली रेंज। ये हो गया नॉर्थ डायरेक्शन, नीचे हो गया साउथ डायरेक्शन। ये देखिए N E means north east. North east में कौन सा माउंटेन है? राजमहल हिल्स है। ई मीन्स ईस्ट, ईस्ट में क्या है? ईस्टर्न घाट। डब्ल्यू मीन्स वेस्ट, तो वेस्ट में कौन हो गया?
वेस्टर्न घाट्स। तो या जब आप नोट्स बनाएंगे तो ऐसे ही डायग्राम बना के सुंदर सा कलर कर सकते हैं, कलरफुल पेंसिल्स का यूज करके नोट्स बहुत ही लाजवाब बनाएंगे, ठीक है। ये हमने पढ़ लिया था। अब एक बार और थोड़ा सा मैप के थ्रू, अब हमने बताया था ना आपको कि जो southern plateau इसके तीन पार्ट हैं बेसिकली। पहले पार्ट को क्या बोलते हैं, ये जो येलो वाला पार्ट देख रहे हैं ना, ये थोड़ी सी इसकी जो, आ, हाइट है थोड़ी सी ज्यादा है, तो जिस जमीन की हाइट ज्यादा होती है ना उसे हाईलैंड बोल देते हैं। क्या बोल देते हैं? हाईलैंड। हाईलैंड क्या होता है नहीं समझ में आया? समझिए, सपोज करिए सैटरडे है, स्पोर्ट्स डे अपने स्कूल का, और सभी लोग आप लोग क्रिकेट में, अ, ग्राउंड में कुछ मैच खेल रहे हैं, कुछ बैडमिंटन खेल रहे हैं, और कोई बच्चा जो है अपने, अ, यहाँ पे जो एंट्रेंस गेट है उसके स्टेयर्स पे बैठा हुआ है। आप तो ग्राउंड में हैं तो कहेंगे ना कि सर ये जो हम लोग ग्राउंड में खेल रहे हैं अभी, और वो जो बच्चा हुआ बैठा हुआ स्टेज पे, उसकी थोड़ी सी हाइट ज़्यादा है हमसे। क्यों हाइट ज़्यादा है? क्योंकि वहाँ की जो लैंड है ना थोड़ी सी हाइट पे है, तो उसे क्या बोल देंगे आप लोग? हाईलैंड। यानी हमारा जो स्कूल का एंट्रेंस गेट है वो क्या हो गया, कौन सा एरिया हो गया? हाईलैंड। वैसे ही इंडिया के जब सेंट्रल पोर्शन में जाएंगे तो यहाँ की ज़मीन थोड़ी सी हाइट पे है, इसीलिए इसे क्या बोल देते हैं? Central highland. क्या बोल दिया? Central highland. दूसरा जो ये वाला इलाका देख रहे हैं, ये इस शेप में, ये southern plateau का दूसरा पार्ट, इसे क्या बोलते हैं? डेक्कन प्लेटू। कहाँ मिलेगा आपको? ये महाराष्ट्र हो गया, ये कर्नाटका हो गया, ये तमिलनाडु, यहाँ पे तो गोवा हो गया, और यहाँ पे आंध्र प्रदेश, यहाँ पे तेलंगाना, ये सारे स्टेट्स हो गए। ये हो गया थर्ड, क्या हो गया? छोटा नागपुर प्लेटू। कहाँ पड़ रहा है आपके? ईस्टर्न साइड में। ईस्टर्न साइड में कहाँ मिलेगा आपको? झारखंड में और ओडिशा वाले पार्ट में मिल रहा है आपको ये, झारखंड एंड ओडिशा वाले पार्ट में। यानी southern plateau के कितने पार्ट्स हो गए? Three parts. First central highlands, second Deccan plateau and third Chota Nagpur plateau. Very good. आज के इस लेक्चर में ना हम लोग सेंट्रल हाईलैंड्स के बारे में डिटेल्स में पढ़ेंगे। एक चीज और बता दीजिए, हमने नर्मदा रिवर के बारे में पढ़ा था ना। नर्मदा रिवर क्या करती है? नर्मदा रिवर southern plateau को नहीं, डेक्कन प्लेटू को सेंट्रल हाईलैंड से अलग करती थी। क्या करती है? अलग करती है। तो जहां रिवर फ्लो करती है ना, रिवर क्या करेगी? अपने आसपास के एरिया को इरोड करती है। जब इरोड करती है तो एक प्लेन टाइप का लैंड बनता है जिसे बोलते हैं वैली। दो माउंटेन रेंज है, बीच से रिवर गई, रिवर ने क्या किया? आसपास के इलाकों को इरोड कर दिया। जब इरोड करेगी तो किसका स्ट्रक्चर फॉर्मेशन होगा? वैलीज का। तो चूंकि ये रिवर, ये वैली किसके द्वारा बनी? नर्मदा रिवर के द्वारा, इसलिए इस रिवर वैली को क्या बोल देंगे? नर्मदा रिवर वैली, या सिंपल लैंग्वेज में Narmada valley. Very good. The Narmada valley divide the southern plateau into two parts. Southern plateau को कितने भाग में बांट दिया इसने? दो पार्ट में। देखिए, फर्स्ट हो गया सेंट्रल हाईलैंड्स, सेकंड कौन हो गया? डेक्कन प्लेटू। नॉर्थ को क्या बोलते हैं? नॉर्थ में हो गया आपका सेंट्रल हाईलैंड और साउथ में क्या हो गया? डेक्कन प्लेटू। तो इसके बीच में जो जमीन है उसे क्या बोल दिया हमने? नर्मदा वैली। अब हमें किसके बारे में पढ़ना है? The central हाईलैंड्स के बारे में। अभी जो सेंट्रल हाईलैंड्स है ना, इसके भी दो पार्ट हैं। पहले पार्ट को बोलते हैं मालवा प्लेटू, दूसरे पार्ट को बोलते हैं छोटा नागपुर प्लेटू। ये ना, यहाँ पता है नाग बोलते हैं क्यों है? यहाँ पे बहुत ज्यादा नाग पाए जाते हैं। नाग मीन्स स्नैक्स, स्नैक पाए जाते हैं बहुत ढेर सारे। तो यहाँ के लोगों ने जो ट्राइबल्स कम्युनिटी थी वो नाग की पूजा करते थे। नाग पंचमी सुने ना आप, यहीं पहले मनाया जाता था झारखंड वाले इलाके में। तो यहाँ पे नाग नाग से नागपुर हो गया। फिर कहा कि नहीं, यहाँ के तो नाग बहुत छोटे पाए जाते हैं, तो इसीलिए इसका नाम पड़ गया छोटा नागपुर। और यहाँ चूंकि प्लेटू है इसीलिए इसका नाम क्या पड़ गया, छोटा नागपुर प्लेटू। ये जो है मालवा प्लेटू, मालवा प्लेटू पता है क्या हूँ, यहाँ के लोग ना मालपुआ बहुत ज्यादा खाते हैं। मालपुआ जानते हैं? वो मैदे की थोड़ी सी मम्मी लोग घर पे बनाती हैं पकवान, अरे उसमें चीनी डाला जाता है, थोड़ी सी मीठी लगती है, गुड़ डालते हैं, कितना मीठा लगता है। तो वहाँ के लोग मालपुआ खाते हैं ना, इसीलिए यहाँ पे क्या पड़ गया, मालवा प्लेटू। बताइए कितना नॉमन कल्चर इन लोगों का आसान है। तो जो सेंट्रल हाईलैंड है इसके कितने पार्ट हो गए, दो पार्ट। पहला हो गया मालवा प्लेटू, ये मिलेगा आपको मध्य प्रदेश में। कहाँ मिलेगा? मध्य प्रदेश में। दूसरा कौन है? छोटा नागपुर प्लेटू, जहाँ बहुत छोटे छोटे नाग मिलेंगे आपको। ये कहाँ मिलेगा आपको? झारखंड में। कहाँ मिलेगा? झारखंड में। दोनों के बारे में थोड़ा थोड़ा पढ़ लेते हैं। Malwa plateau, the Malwa plateau lies between Aravalli hills and Vindhya hills. अभी जो मालवा प्लेटू है ना, दो हिल्स के बीच में पड़ता है। एक अरावली हिल्स जो कहाँ था, राजस्थान में। विंध्याचल हिल्स ये कहाँ है, खुद मध्य प्रदेश में है। तो दोनों हिल्स के बीच वाला जो प्लेटू है उसे क्या बोल दिया, Malwa plateau. It includes parts of Rajasthan and Madhya Pradesh. थोड़ा सा पार्ट इसमें राजस्थान का पड़ता है और थोड़ा सा पार्ट नहीं, ढेर सारा पार्ट पड़ता है मध्य प्रदेश का। Some important regions are Bhopal, Gwalior and Indore. अब सोचिए जरा, आपका मन हुआ कि सर हम लोग चलते हैं समर वेकेशन मनाने के लिए कहाँ पे, मालवा प्लेटू में। तो किसी ना किसी डेस्टिनेशन पे जाएंगे ना। तीन डेस्टिनेशन का आप लोग नाम याद कर लीजिए। भोपाल जो मध्य प्रदेश की क्या है, कैपिटल सिटी है, वेरी गुड। ग्वालियर में जाएंगे ना, बहुत सारे आपको फोर्ट्स मिलेंगे, किले मिल जाएंगे। यहाँ पहले में ना, आज से 200, 250, 400 साल पहले यहाँ राजा महाराजा रहते थे। सेम तरीके से इंदौर में भी ना एक राजा रहते थे, उनका घर है, तो यहाँ हम लोग जा सकते हैं घूमने। तीन सिटी याद रखेंगे, कहाँ का, मालवा प्लेटू का। अब जो हम लोग बोल रहे थे ना मालवा प्लेटू दिखता कैसा है, देखिए बगल में एक पिक्चर है, देख रहे हैं ना, ग्रास लैंड्स यहाँ पे ट्री ग्रो, ग्रो कर गए हैं प्लेटूज के ऊपर में, और यहाँ पे प्लेटू है, हाइट है ना इनकी, इसके ऊपर में ये सब ग्रो कर गए हैं। आई बात समझ में?
Very good. नेक्स्ट है Chota Nagpur plateau. It includes much of Jharkhand. Include का मतलब शामिल। इस प्लेटू के अंदर में आपको क्या मिलेगा? झारखंड, और क्या मिलेगा? ओडिशा, और क्या मिलेगा? थोड़ा सा बिहार, और क्या मिलेगा? झारखंड नहीं, छत्तीसगढ़। मैक्सिमम पार्ट झारखंड का किसमें है? छोटा नागपुर प्लेटू में। हल्का सा बिहार है, हल्का सा उड़ीसा है और हल्का सा छत्तीसगढ़ है। It is rich in mineral like coal, iron, mica and manganese. पहले तो फोटोग्राफ देखिए, ये है छोटा नागपुर प्लेटू। ये जो हाइट वाली लैंड है ना, छोटा नागपुर प्लेटू है। और यहाँ पे देखिए पानी बह रहा है, तो रिवर ही होगी कोई। कौन सी रिवर है? दामोदर रिवर। कौन सी है? दामोदर रिवर है। कहाँ बहती है? तो ये बहती है झारखंड में। तो ये जो प्लेटू है ना, जब इसको हम तोड़ते हैं, पत्थर होते हैं ये पूरे पूरे जमीन में, जब नीचे खुदाई करते हैं तो पता क्या मिला? यहाँ पर ढेर सारा कोयला मिलता है। क्या मिलता है? कोयला। ढेर सारा आयरन मिलता है। आयरन नहीं मिलेगा, आयरन के पत्थर मिलेंगे। जब पत्थर को हीट करते हैं ना तो उसमें से आयरन मिलता है। बताइए कितना मजा आता होगा वहां के लोगों को। यहाँ पे माइका भी मिलता है। क्या मिलता है? माइका। ये भी एक मिनरल का नाम है। मैग्नीज भी मिलता है, ये भी एक मिनरल का नाम है। सोचिए चार चार मिनरल मिल रहे हैं यहाँ के लोगों के पास में। तो यहाँ के लोग ना जहाँ घर बनाते हैं, जमीन के नीचे अगर खुदाई करेंगे इतनी सारी चीजें मिलेंगी। सोचिए ये सब बेच के।